दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों, घर हम एक ही बार बनाते हैं, घर बार बार नहीं बनाया जाता है। और जब भी हम अपना घर बनाना स्टार्ट करते हैं, नीचे फाउंडेशन से काम जब ऊपर हम अपना कराना शुरू करते हैं, यानी कि जब हम अपना plinth beam बनाते हैं, जब हम अपने घर में Dpc डालते हैं, तो हम अक्सर ये सोचते हैं, अलग-अलग तरीके आजमाते हैं कि हम कुछ ऐसा इसमें क्या काम करें कि हमारे घर में कभी किसी तरह का सीलन नहीं आए, हमारा महंगा से महंगा पेंट और प्लास्टर ख़राब ना हो। तो दोस्तों, उसके लिए तरह-तरह के लोग यहाँ पे मेथड बताते हैं, तरह-तरह का तरीके आजमाए जाते हैं। मैं इस वीडियो में आपको कुछ ऐसा ही बताऊंगा यहाँ पे जो कि आपको सही जानकारी देगा और आपको जो घर में सीलन की समस्या है वो भी यहाँ पे दूर हो जाएगी। दोस्तों, बहुत जगह ऐसा देखा जाता है कि लोग जब अपना Dpc या plinth beam बनाते हैं तो उसके ऊपर बोला जाता है कि पॉलीथीन सीट का यूज कर लीजिए, उससे क्या होगा कि आपका जो सीलन है ऊपर दीवार पे नहीं चढ़ेगा। या फिर बहुत जगह ऐसे बोला जाता है कि आप ये केमिकल लगा लीजिए, या फिर आप वहाँ पे जो हमारा ब्लैक जापान पेंट होता है जो कि एक waterproofing का काम करता है वो यूज कर लीजिए। लेकिन क्या दोस्तों सही में ये आपके सीलन को रोक रोकता है? क्या ये सही में इसका कुछ हमारे बिल्डिंग पे इफेक्ट होता है? तो हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर या बहुत सारे लोगों को जो साइट का एक्सपीरियंस है उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि दोस्तों इतना सब कुछ करने के बाद भी, प्लास्टिक लगाने के बाद या फिर waterproofing एजेंट लगाने के बाद, वहाँ पे क्या है कि बाद में भी घर में देखा गया है कि सीलन धीरे-धीरे आने लगा, वहाँ से पपड़ी बन के उनका पेंट जो है वो निकलने लगा। तो ये जो है लोगों को बहुत सारे दिमाग में कन्फ्यूजन रहता है कि इतना सब कुछ करने के बाद जो सीलन आ रहा है। तो मैं दोस्तों अब उनके लिए ये बहुत इफ़ेक्टिव वीडियो होने वाला है जो अपना घर अभी के टाइम में बना रहे हैं। इतना सब कुछ देखने के बाद, समझने के बाद फिर मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि सीलन को रोकने का हमारे Dpc और plinth beam के ऊपर जो waterproofing हम करते हैं उसको सही से करने का क्या तरीका है। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं यहाँ आपको एक साइट पे ले आया हूँ। यहाँ देख सकते हैं कि जो ये मकान है ये हमारे ग्राउंड लेवल से तीन फीट ऊपर बनाया गया है। ग्राउंड लेवल पे हमारा इसमें plinth beam भी दिया गया है और तीन फीट की ऊंचाई पे जहाँ हमारा इसका फाउंडेशन ख़त्म हो रहा है वहाँ पे यहाँ Dpc जो डाला गया है, Dpc के नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पॉलीथीन सीट यूज किया गया है, यानी पॉलीथीन उसमें डाला गया है, प्लास्टिक सीट डाला गया है। तो दोस्तों, बहुत लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है और बताया जाता है कि आप अगर पॉलीथीन सीट वहाँ Dpc के नीचे यूज कर लेंगे तो वो आपको waterproofing एजेंट का काम करता है, यानी कि वो बैरियर का काम करता है और आपके सीलन को ऊपर नहीं चढ़ने देता है। तो लो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पॉलीथीन सीट जो है होता है एक्चुअली में वो आपको कोई एडवांटेज नहीं होता है उसका, वो आपको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाता है, बल्कि उल्टा उसमें देखा जाए तो मैं आपको डिटेल में यहाँ दिखा दूँ। जैसे आप बाहर से भी देख रहे हैं कि ये पॉलीथीन सीट लगाया गया है, वहीं इसका अंदर से भी जो है पॉलीथीन सीट हमारे Dpc के नीचे लगाया जाता है, फिर वहाँ नीचे मिट्टी भरा जाता है। तो हम क्या होता है कि वहाँ पे जब अपना फर्श बनाते हैं तो फर्श में वो हमारा पॉलीथीन सीट वैसे ही रह जाता है, हमारे टाइल के नीचे वो दब जाता है।
तो होता क्या है दोस्तों कि आप यहाँ देख सकते हैं कि कैसे हमारे Dpc और पॉलीथीन के बीच में आप देख सकते हैं एक पतली सी आपको दरार दिख रही है। ये दरार दोस्तों जैसा आप देखते हैं कि जब भी हम अपने कॉलम खड़ा करते हैं तो कॉलम और ईंट की दीवार में आपको पतला सा हेयर लाइन एक क्रैक दिखता है। वो क्रैक जैसे आप बाद में आप देखेंगे तो धीरे धीरे वहाँ से दीवार में आपको क्रैक बनना शुरू हो जाता है और वो क्रैक बाद में बड़ा रूप ले लेता है, जिससे हमारा दीवार और कॉलम जो है वो आपस में एक दूसरे में बॉन्ड नहीं बना पाता है। दोस्तों प्लास्टिक भी यहाँ यही इफ़ेक्ट करता है आपके बिल्डिंग में। वो क्या होता है कि वहाँ पे आपके जो कंक्रीट है और जो ईंट की दीवार है उसके बीच में कोई आपको वहाँ पे बॉन्डिंग नहीं बनाता है, वहाँ गैप रह जाता है, जिससे वहाँ धीरे धीरे उसमें एयर जाता है और मॉइस्चर भी जाता है, तो वो हमारे बिल्डिंग को नुकसान पहुँचाता है, हमारे फाउंडेशन को नुकसान पहुँचाता है। और कई बार देखा जाता है कि उस प्लास्टिक की वजह से जो हमारा मॉइस्चर नीचे जाता है तो हमारा जो है बिल्डिंग में फाउंडेशन में वहाँ पे भी हमारा फ़र्श कई बार बैठने का भी चांस बन जाता है, जिससे हमारा टाइल्स या पत्थर का भी जो काम करते हैं हम अपने फ्लोर में, उसमें भी सेटलमेंट होता है, वहाँ भी हमें नुकसान हो सकता है। दूसरा मेथड यहाँ पे बहुत जगह देखा ये जाता है कि लोग कहते हैं कि वहाँ पे अगर हम ब्लैक जापान जो पेंट है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, ये ये भी आपको अच्छा waterproofing का काम करता है। दोस्तों वहाँ पे ब्रश से ब्लैक जापान पेंट यूज कर लिया जाता है और बोला जाता है कि ये आपको सीलन को ऊपर जाने नहीं देगा। तो मैं आपको इस वीडियो में ये भी कन्फ्यूजन दूर करने वाला हूँ कि दोस्तों ये ब्लैक जापान जो पेंट है ये आप अपने चौखट लकड़ी के जो भी फ्रेम बनाए जाते हैं दरवाजे खिड़की के, आप वहीं यूज करें तो ये बेटर है, क्योंकि वो एंटी टर्माइट का एक काम करता है और आपको यहाँ पे Dpc में वो लगाने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, सिर्फ आपके पैसे की बर्बादी है। यहाँ जो दो मेथड आपको बता रहा हूँ कि जो आपको ज़रूर अपने घर में अप्लाई करना चाहिए, अपने Dpc या प्लिंथ लेवल के ऊपर अप्लाई करना चाहिए, जिससे आपके घर में बहुत हद तक दोस्तों सीलन यहाँ की समस्या है वो ठीक हो जाती है। यहाँ दोस्तों मैं भी नहीं कह रहा हूँ कि आपका सौ परसेंट यहाँ सीलन की समस्या का मैं निपटारा बता रहा हूँ, मैं लेकिन इतना गारंटी देता हूँ कि आपको सत्तर से अस्सी परसेंट जो सीलन की समस्या है उससे निजात मिल जाएगी। जो हमारा पहला मेथड ये होता है जो कि कॉमनली सारे जगह प्रोवाइड हो जाता है, मिल जाता है। पहला मेथड ये होता है कि जब भी आप Dpc अपना तैयार कर लेते हैं, रोड़ी डाल लेते हैं, तो उसके बाद आपको उस पे जो हमारा एसफाल्ट होता है, एसफाल्ट जिसे दोस्तों ये कहते हैं जो रोड में हम डामर यूज करते हैं, वो आपको यहाँ पे मार्केट में बाल्टियाँ मिल जाती है। उसको ब्लैक कलर का जो डामर यहाँ आप देख रहे हैं जो यूज होता है अक्सर, वो वहाँ पे एसफाल्ट आपको दो कोट में अच्छे से उसको लगा लेना है। आपको कम से कम उस पर अच्छे से कोटिंग कर देना है, जिससे उसमें एक एम एम के लगभग का जो कोटिंग है वो उस पर अच्छे से चढ़ा दिया जाए और फिर उसके बाद आपको उसे सूखने के लिए छोड़ देना है। तो पहला आपका जो कॉमनली चीज़ ये होता है, ये आपको मार्केट में अक्सर पाँच से दस लीटर की, बीस लीटर की बाल्टियाँ सस्ते दामों में मिल जाती है। दूसरा जो हमारा सबसे कॉमनली जो मार्केट में अवेलेबल हो जाता है वो होता है हमारा Dr Dixit का केमिकल, जिसे हम तीन सौ एक यू आर पी के नाम से जानते हैं। और दूसरा हमारा जो उसमें हमें पाउडर कुछ मिक्स करके, दोनों को मिक्स करके फिर आपको उस पर अपने Dpc के ऊपर कोट लगाना है। जो हमारा पाउडर होता है वो भी डॉक्टर फिक्सिट का 105 water proof powder water proof होता है। ये दोनों को आपको मिक्स कर लेना है। अगर इसमें जैसे आप यूआरपी एक आप रेशियो कर लेते हैं तो वहीं दो रेशियो का आपको उसमें पाउडर के जो सीमेंट की जगह आपको पाउडर मिला के अच्छे से उसका मिक्स प्रोपोर्शन बना के फिर आपको दो कोट में उसको अप्लाई करना है। इससे भी बहुत हद तक देखा जाता है कि यहाँ सीलन की समस्या से निपटारा हो जाता है। तीसरा जो सबसे बड़ा हमारा इम्पोर्टेंट हमारा waterproofing एजेंट है दोस्तों, ये थोड़ा कॉस्टली होता है और ये ये भी जो है हमारे मार्केट में मिल जाता है, लेकिन आपको इसके लिए बहुत हो सकता है बड़ी दुकानों में जाना पड़े या ऑर्डर करके मंगाना पड़े। ये हमारा सीका कंपनी का भी मिल जाता है, परमा कंपनी का भी मिल जाता है। ये इसको दोस्तों हम पीयू इस पे बाल्टी पे लिखी होती है, जिसको हम पो, पोली यूर ईथेन जो होता है, ये केमिकल होता है दोस्तों। ये बहुत अच्छा waterproofing एजेंट का काम करता है और इसको टेस्टेड भी किया गया है, इससे बहुत हद तक सीलन आपका रुक जाता है। ये जो दोस्तों होता है, ये भी आपको मार्केट में 10 लीटर, 5 लीटर, 20 लीटर की बाल्टियाँ मिल जाती है। और ये जो दोस्तों सफ़ेद कलर का या ग्रे कलर का लिक्विड होता है, DPC या plinth beam के ऊपर आपको ये लिक्विड मेम्ब्रेन लगा लेनी है। दोस्तों ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, लेकिन बहुत ही अच्छा केमिकल होता है। ये आप अपने छत पे भी या अपने बाथरूम में भी या अपने waterproofing के लिए यूज कर सकते हैं।